नमस्कार। india-China border पे जिस तरह से नया फ्लेयर अप हुआ है, 20 इंडियन ब्रेव हार्ट्स की शहादत हुई है, including a colonel rank officer जो कमांडिंग ऑफिसर थे, जिस क्रूरता, नृशंसता और बर्बरता के साथ pla पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने भारतीय सैनिकों के साथ बर्ताव किया है, कुछ को शायद पहाड़ी से धक्का दे दिया गया, आयरन क्लब्स, रॉड्स, कील लगी हुई इस्तेमाल किए गए हैं। तो ये जिस तरह का घटना अंजाम हुई उसके बाद भारत का क्या रवैया रहे, क्या स्टैंड रहे, दोनों तरफ से किस तरह के स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, आगे की संभावनाएं क्या लग रही हैं, इसी विषय पर आज की चर्चा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हुआ क्या। 15 और 16 जून को galwan valley में आ, एक भारतीय सैनिक टुकड़ी जो पेट्रोल पे गई थी, उसने शायद चीनी चाइनीज़ सोल्जर्स को एंगेज किया और उनको वापस अपनी पोजीशंस पे लौटने को कहा। ध्यान रहे, पिछले हफ्ते जो बात हुई थी मेजर जनरल रैंक के बाद, उसके बाद स्टेटमेंट आया था कि डी एस्केलेशन का प्रोसेस शुरू हुआ है, लोग अपनी अपनी जगहों पे लौटने की बात स्वीकार कर गए हैं। तो शायद उसी कड़ी में भारतीय सैनिकों ने ये पहल ली, ये एंगेजमेंट की और कहा चाइनीज से अपनी पोजीशन पर लौटने को। चाइनीज जो कि फार ग्रेटर नंबर में थे, उनका संख्या बल बहुत ज़्यादा था, उन्होंने पलटकर भारतीय सैनिकों पर हमला कर दिया और बहुत ही क्रूरता और नृशंसता और बर्बरता पूर्ण ये हमला था। कुछ लोगों को तो शायद पहाड़ी से भी धक्का दे दिया गया, इस तरह की रिपोर्ट्स आ रही हैं, लेकिन इसके बारे में डिटेल्स अभी अवेटेड हैं। इंडियन साइड का कहना है कि चाइनीज साइड में भी कैजुअलिटीज़ हुई हैं, हमारी तरफ 20 लोग मरे हैं, उस तरफ शायद 43 लोग मरे हैं, जिसमें मरने और घायलों दोनों की संख्या शामिल है। लेकिन ये इंडियन साइड की द्वारा कही गई बात है, इसका कोई इंडिपेंडेंट न तो वेरिफिकेशन है, न चाइनीज साइड ने अभी तक इस बारे में कोई बयान जारी किया है। china ने क्या किया है? china ने उल्टा चोर कोतवाल को डांटे की तर्ज पर लगातार उनकी मिलिट्री ने, उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री ने, हमारे एम्बेसडर को सम्मन किया गया कल बीजिंग के विक्रम मिस्री को, और कहा गया कि भारत अपनी एडवेंचरिज्म से बाज आए और ऑनर करे एलएसी को, बॉर्डर एक बॉर्डर एग्रीमेंट्स को, उसकी स्पिरिट को, और प्रोवोकेटिव काम नहीं करे, भड़काने वाले काम नहीं करे। देखिए किस तरह से चीन मतलब पहले तो खुद आंखें तरेरता है, हमें धमकाता है, हमारी टेरिटरी में आता है, और फिर पलट के भारत को ही ज्ञान देने की कोशिश करता है, सीख देने की कोशिश करता है। निरुपमा राव जो भारत की पूर्व विदेश सचिव हैं, फॉरेन सेक्रेटरी रह चुकी हैं, उन्होंने बहुत एक इंटरेस्टिंग ट्वीट्स किए हैं और जिस तरह से चाइनीज स्टेटमेंट्स आए हैं, उन्होंने कहा ये एक बहुत ही बैड ओमन है, एक ख़राब सिग्नल है, अशुभ संकेत है। उन्होंने कहा 1959 में भी इसी तरह के बॉर्डर स्कर्मिशेस जब ईस्टर्न और वेस्टर्न सेक्टर में हुए थे, तो ये china का ट्रेडिशनल रवैया रहा है कि वो अपने ऑपोजिशन साइड को ब्लेम करता है, उसी को गलत ठहराता है, खुद को विक्टिम ठहराता है कि हमारे साथ गलत हो रहा है, और फिर उस तरह से मामले को एस्केलेट करने की कोशिश करता है। निरुपमा राव ने अपनी ट्वीट में कहा कि bad moon seems to be rising, on the Indo China relations. साथ में ही उन्होंने ये भी कहा है कि ये पिक्यूलियर एक आदत है china की, और वो जिस तरह से china india वो कह रहा है कि galwan valley पे उसकी सॉवरेंटी है, indian army ने वायलेट किया है एग्रीमेंट को, एलएसी को, twice they have violated. So ये सब सिग्नल्स उस तरह के हैं कि चीन आसानी से मानने वाला नहीं है, आसानी से स्टेटस को एंटी पे अपनी पुरानी पोजीशन पे लौटने के लिए तैयार नहीं है। कमोबेश यही ख्यालात आ, कुछ फॉर्मर आर्मी जनरल्स ने भी व्यक्त किए हैं। बी एस हुडा जो कि नॉर्दर्न एरिया कमांडर रह चुके हैं, उन्होंने कहा सिचुएशन बहुत ग्रिम है। अजय शुक्ला जो मिलिट्री एक्सपर्ट है, कर्नल, और कुछ आ, इस सरकार के विरोधी की तरह देखे जाते हैं, लेकिन इस मामले में उनकी जो बातें थीं पिछले हफ्ते दस दिन की वो लगातार सही साबित हुई। उनकी दरअसल डिसएंगेजमेंट नहीं हो रहा, दरअसल पीछे नहीं हट रही हैं फौजें। उन्होंने कहा इस मामले में हम रॉन्ग फुट पे एक तरह से आ, पकड़े गए हैं। हमने चीन से एक किस्म का आ, चीन ने जो डिसेप्शन कार्ड प्ले किया था, हमें डिसीव करने की कोशिश की थी, हम उसके छलावे में शायद आ गए हैं। चीन ने इतनी तैयारी के साथ भारतीय टेरिटरी में जो घुसपैठ की है, जो अंदर आए, जो एनक्रोचमेंट की है, वो शायद इसलिए नहीं की कि वो एक दो राउंड्स ऑफ टॉक्स के बाद वापस अपने ओरिजिनल पोजीशन पे चले जाएं। कुछ विशेषज्ञों का ये भी मानना है कि देखिए पिछले जो पाँच छः साल में एंगेजमेंट्स हुए थे, चाहे वो देपसांग में, चाहे चुमार में, चाहे डोकलाम में, वहाँ पे चीनी पोजीशंस बाय एंड लार्ज उन्होंने रिट्रीट कर ली थी, बाय एंड लार्ज अपनी ओरिजिनल पोजीशंस पे चले गए। तो उससे हमें एक सेंस ऑफ कॉम्प्लेसेंसी आ गई थी कि बॉर्डर पे कुछ होता भी है तो बाद में सुलझ जाता है। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो रहा और उसकी बड़ी खास वजह है। एक तो इस बार उन्होंने एक सेक्टर से ज़्यादा सेक्टर्स को एक्टिवेट किया है चाइनीज़ ने, लगातार पाँच छः जगह साइमल्टेनियसली उन्होंने इनकर्जन किया है। तो शायद इस ध्यान से कि जब अल्टीमेट नेगोशिएशन होगी तो अधिकांश जगहों पे वापस लौट जाएंगे, लेकिन एक दो जगह जो उन्होंने नई टेरिटरी गेन की है वहीं पे बने रहेंगे। ऐसा भारत को कतई नहीं होने देना चाहिए। लेकिन भारत क्या करे? भारत में देखिए पिछले पाँच छः साल में india और चाइनीज़ लीडरशिप में मोदी और प्रेसिडेंट जी के बीच में लगभग 18 मीटिंग्स हुई हैं, डायरेक्ट समिट लेवल, बाइलैटरल और मल्टीलैटरल, मतलब बड़े इवेंट्स के साइडलाइंस पे जो मीटिंग होती है, 18 मीटिंग्स हुई हैं। और वो जो सारी स्पिरिट थी एक कोऑपरेशन की, जो एक दोस्ताना माहौल बनाने का प्रयास किया जा रहा था, वो बिल्कुल हवा छू हो गया है। उसकी उसकी आज कोई झलक हमें नहीं मिल रही। तो हम आगे कैसे बढ़ें? हमें एक तो ध्यान रखना पड़ेगा कि चीन एक सुपर पावर है, हमारी सेना जांबाज है, हम कहीं पीछे नहीं है, बट china को हम किसी और देश की तरह से नहीं ले सकते। मसलन मेरा इशारा स्पष्टली पाकिस्तान की तरफ था। china एक बहुत ही सक्षम और स्ट्रॉन्ग और पावरफुल मिलिट्री राष्ट्र है। उसका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में उसने हमसे डेकेड्स आगे की एक बढ़त ली हुई है, हम कैचअप प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं। तीसरी चीज़ ये है कि वो बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल शायद देने की कोशिश कर रहा है भारत को। फॉर्मर एम्बेसडर राजीव भाटिया ने कहा है कि इसमें चीन की तीन प्रयास दिख रहे हैं। एक तो वो चाहता है कि भारत अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट रोके, दूसरा वो चाह रहा है कि दक्षिण एशिया और दुनिया में एशिया में भारत अलग थलग पड़े, कहीं बैकफुट पे देखे, और एक जो नई पार्टनरशिप डेवलप हो रही है जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूएस और india के बीच में क्वाड रिलेशनशिप, उसको भी सेटबैक लगे, वो भी थोड़ा थमे। तो चीन का जो स्वैगर है, एक राष्ट्रपति जी, pla दोनों पीपल्स लिबरेशन आर्मी में एक नया स्वैगर दिख रहा है, वो अपने बूट्स का जो ग्राउंड पे है उनको असर्ट करते दिखना चाहती है। प्रेसिडेंट जी तो दिखते ही हैं, उनमें एक मिलिट्री एडवेंचरिज्म है, वो एक नया स्वरूप ढूंढ रहे हैं चीन के लिए, एक नया उसकी जो कहते हैं क्षितिज में जगह ढूंढ रहे हैं, तो वो एक इशू है। तो india को बहुत ही कामली, हमें अपनी टेरिटरी लूज नहीं कर सकते, ये एमईए ने भी कहा है, इंडियन गवर्नमेंट का स्पष्ट स्टैंड है कि we will defend our borders, but how to defend those borders, what kind of engagement do we have with China? We need a mix of uh, very steely resolve, uh, बहुत ज़बरदस्त एकाग्रचित्ता और एक जीवटता, एक uh, लक्ष्य की तरफ हमारा बिल्कुल प्रतिबद्ध होना कि हम अपनी जगह नहीं छोड़ेंगे, लेकिन साथ ही साथ कुछ भी ऐसा नहीं करना जिससे मामला और आगे बढ़े, क्योंकि युद्ध भारत को और चीन को शायद दोनों को आ, सूट नहीं करता, india को तो इस समय बिल्कुल सूट नहीं करता, लेकिन एट द सेम टाइम हमें सूट करता हो या नहीं करता हो, हमें उसकी पूरी तैयारी करनी पड़ेगी, हमको उसके लिए तैयार रहना पड़ेगा। So diplomatic engagements have to continue. Border पे जो सीनियर आर्मी ऑफिसर्स की मीटिंग चल रही है, कह रहे हैं अब इंडियन एमईए और मिलिट्री दोनों कह रहे हैं कि डिसएंगेजमेंट हो गया उस साइड पे जहाँ क्लैश हुए थे, तो वो कैसे सिचुएशन डिफ्यूज़ हो, क्योंकि ये मामला अलग है। ये सिचुएशन टेंस उस समय हुई है जब दोनों तरफ से बड़ी संख्या में सेनाएं बॉर्डर्स पे तैनात है। यूजुअली तो छोटे से सेक्टर में कोई घुसा है बीस पचास सौ दो सौ लोग, और लेकिन इस समय स्थिति हजारों सैनिक दोनों तरफ हैं। और ध्यान रहे कि मामला जिस तरह से फ्लेयर अप हुआ है, आसानी से जो सोल्जर्स हैं उनके टेम्पर्स कंट्रोल नहीं होंगे, उनका जो आवेश और जुनून है वो एकदम से नहीं गायब होएगा, वो चाहेंगे कि हम रिवेंज लें। आ, ये पिछले छः दशक में पहली बार, साढ़े पाँच दशक में पहली बार इस तरह का फ्लेयर अप हुआ है। लास्ट टाइम नाथुला पे हुआ था 1967 में एक्चुअल मिलिट्री कॉन्फ्रंटेशन, जिसमें 300 भारतीय सैनिक मारे गए थे और 300 चीनी सैनिक मारे गए थे और 88 भारतीय सैनिक मारे गए थे। उसके बाद ये पहली बार eyeball to eyeball confrontation में जान आ, का नुकसान हुआ है दोनों तरफ। तो बहुत ही फूंक फूंक कर आगे कदम रखने की आवश्यकता है। एक बार फिर से दिल्ली को युद्ध की तरफ बढ़ना, मतलब एक बार फिर से कि दिल्ली को ये कोशिश करनी चाहिए कि टेम्पर्स और जो पैशंस हैं जो इस समय रनिंग हाई हैं वो नीचे आए, डायलॉग, डिस्कशन, डिलिब्रेशंस के ज़रिए बात आगे बढ़े, स्टेटस को एंटी हो, चीन के साथ वार्ता के साथ काम लेना चाहिए, वार्ता करनी चाहिए, लेकिन तैयारियां सारी पूरी होनी चाहिए। शक्ति संतुलन ही अल्टीमेटली, और अल्टीमेटली एक india जिस तरह की इकोनॉमिक माइट आने वाले सालों में अख्तियार करता है, अपनी पोजीशन बनाता है, वही चीन को न्यूट्रलाइज करने का असली तरीका होगा। तो देखते हैं आगे किस तरह की घटनाएं होंगी। आपसे लगातार इस विषय पर हम संवाद बनाए रखने की कोशिश करेंगे। नमस्कार।